जिन जिन जातियों के नाम पर रेजिमेंट बनी है, इससे ये जाहिर होता है कि ये जातियां अंग्रेजों के साथ मिली हुई थी। वफादार वो लोग हैं जिन पर क्रिमिनल ट्राइब एक्ट लगाया गया। तो जो रेजिमेंट लिए बैठे ब्रिटिश काल में, वो हमें मतलब उनको कहेंगे चोर। उसमें कश्मीर में तो आप शाम को रेडियो खोलना छः बजे, वह कहेगी अब आप गुजरी भाषा में समाचार सुनिए, कि और के नाम पर तो भाषा भी नहीं किसी के, गुजरों के नाम पर भाषा भी है।
आप तो Gurjar समाज का बड़ा गौरवशाली इतिहास बता रहे हैं, लेकिन जब से ये विवाद छिड़ा है हम सोशल मीडिया पर अक्सर देखते हैं Rajput samaj के जो कुछ नौजवान हैं वो कमेंट करते हैं और लिखते हैं कि गुजरों का क्या इतिहास रहा, गुजर तो भैंस चोरी करने का काम करते थे।
देखो भाई, जिन जातियों ने अंग्रेजों से मिलकर रेजिमेंट ली हो, ब्रिटिश काल में रेजिमेंट बनी, जिन जिन जातियों के नाम पर रेजिमेंट बनी है, इससे ये जाहिर होता है कि ये जातियां अंग्रेजों के साथ मिली हुई थी। और जिन जातियों पर क्रिमिनल ट्राइब एक्ट लगा अठारह सौ इकहत्तर में, उससे ये जाहिर होता था कि अंग्रेज साथ लड़ रहे थे। तो चोर कौन है देश में, गद्दार कौन है और वफादार कौन? वफादार वो लोग हैं जिन पर क्रिमिनल ट्राइब एक्ट लगाया गया, और गद्दार वो लोग हैं जिनने ब्रिटिश काल में रेजिमेंट रेवड़ियां ली। आरक्षण था ब्रिटिश काल का रेजिमेंट। तो जो रेजिमेंट लिए बैठे ब्रिटिश काल में, वो हमें मतलब उनको कहेंगे चोर, हम तो अंग्रेज दबाव फिर रहे थे। जब भूखा आदमी है और भूख लग रही, पीछे पुलिस है, तो छीन के खाना शुरू कर दिया। वरना अगर चोर उचक्के होते तो आज भी करते ना उस काम को। आज जेलों में कौन लोग हैं? हमारे लोग तो नहीं है जेलों में ना, हमारे लोग कोई चोरी करता, सुधर गए। हाँ,
मतलब गुर्जर जाति का इतिहास राजपूत जाति से पहला है।
राजपूत जाति से क्या मतलब ढेर पुराना इतिहास है, बहुत पुराना इतिहास है। हाँ,
मतलब यहाँ इस दुनिया में मतलब कुछ इस प्रकार के प्रमाण हैं, मतलब गुर्जर जाति का कहीं उल्लेख है?
हाँ, पूरा उल्लेख है, बहुत सारे राइटरों ने किताबें लिखी हैं, शिलालेख हैं और जी ताम्रपत्र हैं, बहुत सारे प्रमाण हैं। हाँ, और वो प्रमाण मतलब आज भी हैं, नदियों के नाम है, पहाड़ों के नाम हैं, ऐसे देशों के नाम हैं, ऐसा भाषा है। उसमें कश्मीर में तो आप शाम को रेडियो खोलना छः बजे, वह कहेगी अब आप गुजरी भाषा में समाचार सुनिए, कि और के नाम पर तो भाषा भी नहीं किसी के, गुजरों के नाम पर भाषा भी है। क्यों लिपि है ना, एक यूं से यूं लिखी जाने वाली लिपि है, एक यूं से यूं लिखी जाने वाली लिपि है, एक यूं से यूं लिखी जाने वाली लिपि है, एक यूं से यूं लिखी जाने वाली लिपि है। तो हम उस यूं से यूं लिखी जाने वाली लिपि के लोग हैं।
अच्छा चलिए, अब आपसे मेरा अंतिम सवाल है। अब जिस प्रकार से ये विवाद है, कुछ लोग ये कहते हैं कि ये राजनीति की देन है, मतलब आप भी ऐसा कुछ मानते हैं कि नहीं?
देखो, राजनीति बिना तो पत्ता नहीं हिलता, क्या करें ऐसा। सारा कुछ राजनीतिक लोगों की वजह से ही होता है। देश में किस तरह की सरकार है, उनकी सोच कैसी है सरकारों की, उनके अनुसार ही मतलब सारा अगला कार्यक्रम देश में जो हवा चलती है वो सरकार से ही चलती है। हाँ, ये तो सच्चाई है। सरकार चाहती है ये देश जातियों में, वर्गों में, धर्मों में, इनमें बंटता रहे और लड़ते रहें आपस में। तो जितना ये जातियों में, वर्गों में, धर्मों में बंटता रहेगा उतना ही ये उलझे रहेंगे, इनका ध्यान इधर लगा रहेगा और हम मड़ाए मारो जाएंगे। वो तो पूरा सिस्टम है उन पे, वही कंकर फेंके हैं।
अच्छा अच्छा, अब मेरा जो है आपसे एक और सवाल है, ये जिस प्रकार का विवाद है गुर्जर और Rajput samaj में, हालांकि शुरुआत से जिस प्रकार से हम अपने बड़े बुजुर्गों से सुनते आ रहे हैं कि ये दोनों ही जातियां आपस में बड़े प्रेम से रहा करती थी, तो अब इसका समाधान क्या है? ये जो महापुरुषों की जाति को लेकर जो विवाद छिड़ा हुआ है,
समाधान तो ये है कि सच को स्वीकार कर लो, और सच को स्वीकार करना ही समाधान है इसका। जब तक सच को स्वीकार नहीं करने के तब तक कोई समाधान नहीं निकलेगा। सच्चाई पा जाओ। हाँ, अगर मेरे बड़े नहीं है तो मैं कहने लगूँ भाई इनके बड़े थे, हाँ, उसमें क्या बात होगी।
चलिए सर,
हम सच को स्वीकार करने वाले लोग हैं, हम, हम कभी नहीं भागने के सच से, लेकिन झूठ नहीं। पहले हमें पता नहीं था कुछ ही कहो गए लोग, जब हमें पता लग गया ऐसे कैसे कह देगा भाई, हमारे चोर उचक्का कहने की हिम्मत नहीं पड़ती किसी की भी। रेलों में वहाँ मैं एक बार वहाँ से आ रहा था महाराष्ट्र से, शाम को ट्रेन थी नागपुर से, तो जैसे बैठे हैं भाई तो पूछ लें भाई आप कहाँ जाओगे, आप कहाँ से हो, आप क्या हो, ऐसे अरिचय परिचय होने लगा। एक लड़का ऊपर फौजी लौट रहा था, वो कहना मैं भिंड मुरैना से हूँ। मेरे मुँह से निकल गई, मैं कहा भिंड मुरैना में तो गुज्जर काफ़ी हैं, मतलब उसकी सभ्यता का जो है ना लिंग लिंक के उसने बात करी, कहना भाई गुज्जर चौदों का तो पता नहीं, मतलब उसके शब्द बड़ी बड़ी मंडियों में पल्लेदारी करें। वो मास्टर खड़क सिंह थे पंजोखरे वाले मेरे साथ, और भी लोग बैठे थे, मुझे उसका कुछ नहीं कहा। और बात चलती रही और चलती रही, वो जितनी बार ही बोला चौधर फोड़े कह के बोलिया। फिर मैं वो नीचे बुला लिया, मैं कहा आजा, जब घंटा हो गया मैं कहा तला आजा, फौजी था वो, आप कौन है? मैं तो ठाकुर हूँ। अच्छा, मगर राजपूत है? हाँ हाँ जी। वो मुझे पेल लिया, वो तो फिर मुंह ढक के पड़ा रहा दिल्ली लोग, हाँ सांस भी नहीं काटा उसने। क्या बोल लगा, उसके पास ही नहीं था कुछ, बोल लगा क्या।
फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए Hindustan 24 के साथ। नमस्कार।